नए मालिक कुछ ऐसे गलतियाँ कर देते हैं जिसके कारण बेचारे पप्पी को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने पड़ सकते हैं। काफ़ी सारे लोगों को पता ही नहीं होता, नॉलेज नहीं होता, इसके चलते ये सब होता है। तो आज की वीडियो में ऐसे ही कुछ बातें मैं आपको बताने वाला हूँ जो न्यू ओनर्स को ज़रूर से याद रखनी चाहिए और आपके पास पप्पी है तो ज़रूर से ये वीडियो पूरी देखनी चाहिए, क्योंकि ये इन द एंड आपके लिए बेनिफिशियल ही होगी। तो ये वीडियो में हम जानेंगे कि न्यू ओनर्स को क्या गलतियाँ नहीं करनी चाहिए और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, सबसे पहले लोग जल्दी एडॉप्ट कर लेते हैं। अब काफ़ी लोगों को लग रहा हो कि ये कॉमन है, इसमें क्या ही प्रॉब्लम होगी। आपको ये प्रॉब्लम्स पहले पहले नहीं दिखती। काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि बेबी अभी बॉर्न हुआ है, कुछ दिन नहीं हुआ और उसे एडॉप्ट कर लेके घर पे चले गए, तो उसको उसकी मदर का मिल्क नहीं मिल पाता। तो उसके चलते वो धीरे धीरे जो है, जो उसको प्रॉपरली न्यूट्रिशंस, विटामिन्स या फिर जो भी उसकी मदर से मिल्क से मिलने वाला था वो नहीं मिलेगा और वो धीरे धीरे आगे चल के जल्दी से बीमार पड़ने का आपको जो देखने को मिलेगा, अलग अलग डिजीज़ेस हो सकते हैं, उसका इम्यून सिस्टम अच्छे से नहीं होगा, ये सारी प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेगी। इसलिए अगर आप पप्पी एडॉप्ट करते हो तो एक डेढ़ महीने के बाद ही करें, इससे उसको उसकी मदर का मिल्क मिलेगा और वो हेल्दी रहेगा। नंबर टू पे आता है मिल्क। अब मिल्क देना डॉग ब्रीड को सही नहीं है, या आपने बहुत बार सुना होगा। तो कुछ लोग क्या सोचते कि चलो काउ मिल्क नहीं दिया, बफेलो मिल्क नहीं दे देता हूँ या फिर कोई और मिल्क दे दिया, ऐसा नहीं होता है। डॉग ब्रीड को मिल्क नहीं देना चाहिए, काऊ हो या फिर बफेलो हो, वो दोनों ही उसके लिए हार्मफुल हो सकते हैं। आप अगर उसे मिल्क देते हो तो उसको लूज़ मोशन हो सकता है। काफ़ी सारे लोगों ने एडॉप्ट कर लिया तो शुरुआत में बोलते हैं मिल्क देना अच्छा रहेगा, चलो दे देता हूँ, लेकिन इसके चलते डॉग ब्रीड को प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। ये छोटी छोटी मिस्टेक आपको याद रखनी चाहिए। आपको जब डॉग ब्रीड एडॉप्ट कर लो, उसका डाइट प्लान देख लेना, जो भी डॉग ब्रीड ले रहे हो, सबसे पहले उसको जब वो बड़ा हो जाता है थोड़ा सा, यानी उसकी मदर मिल्क उसको मिल जाता है प्रॉपरली, उसके बाद आप एडॉप्ट करते हो तो उसे सेरेलेक देते हैं। ऐसे अलग अलग चीज़ें अलग अलग एज में होती है, तो उसका डाइट प्लान ज़रूर से चेक कर ले। थर्ड, ये मिस्टेक काफ़ी ज़्यादा कॉमन होती जा रही है कि डॉग ब्रीड जो है गुम जाते हैं या पप्पी गुम जाते हैं। काफ़ी सारे लोग केयरलेस रहते हैं और अपनी पप्पी को कहीं ऐसी जगह पे रख देते हैं जहाँ से वो कहीं और एक्सप्लोर करने के चक्कर में कहीं और चले जाते हैं, इस चक्कर में गुम जाते हैं। फिर काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि गुम गए, क्या करें क्या करें। तो पहले अगर आप न्यू पप्पी ले रहे हो तो उसे ऐसी जगह पे रखें जहाँ से वो घर से बाहर या फिर भाग ना जाए या फिर कोई वो ले ना जाए, अच्छे से आपके घर में रखिए। सेकंड, ऐसी जगह पे रखिए जहाँ पे वो मिट्टी या फिर ऐसा कुछ खावे ना, क्योंकि जब पप्पी होता है डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा चबाना चबाना चाहता है, तो वो पत्थर हो गया या फिर कार्डबोर्ड हो गया, कुछ भी ऐसी चीज़ें खा लेगा जो उसे पता नहीं होता, क्योंकि वो पप्पी है, अभी न्यू बॉर्न हुआ है, उसका बेबी जैसा माइंड होता है, इसलिए उसका ध्यान आपको ही रखना पड़ेगा। नेक्स्ट आता है वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग। वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग कराना चाहिए, वो सही है, लेकिन इनमें लोग गलती क्या कर देते हैं कि जब वैक्सीनेशन कराने जाते हैं तब डॉग ब्रीड को जो है, जो भी डॉक्टर हो या फिर जहाँ पे भी ले जा रहे हो, वेट के आसपास घुमाते हो, कोई और पेट हो तो वहाँ पे पप्पी को ले जाते हो, अगर वो बीमार हो तो भी उसके साथ खेलने दे रहे हो, तो ये बड़ी गलती ना करें, क्योंकि कोई और पप्पी अगर बीमार हो, उसे प्राइवो वायरस हो या कोई और वायरस हो तो आपके डॉग ब्रीड को लग सकता है। इसलिए अगर वैक्सीनेशन कराने जा रहे हो, जब पप्पी हो तो हो सके अपनी गोदी में ही रखिए उतना, और फटाफट से वैक्सीनेशन करके वहाँ से अपने पप्पी को बाहर ले जाइए, क्योंकि डॉग ब्रीड को वहाँ से भी बीमारी हो सकती है। डिवॉर्मिंग भी लोग कराते हैं, बोले हम तो टाइम टू टाइम करा रहे हैं, लेकिन आप ये भूल जाते हो कि डिवॉर्मिंग की टैबलेट कभी बार जो है डॉग ब्रीड खाता नहीं है, यानी निकलता नहीं है, काफ़ी बार उसके मुंह में ही रखता है और आप कहीं यहाँ वहाँ चले गए तब वो गोली वो थूक देता है। तो ये हमेशा चेक करना है कि आपके डॉग ब्रीड जब भी डिवॉर्मिंग की गोली देते हो तो वो अच्छे से निगल ले पूरी तरह से, और जो भी गोली है वो उसे फेंके ना। नेक्स्ट आता है फूड। अब फूड के मामले में काफ़ी सारे लोग ऐसा चूज़ करते हैं कि कोई लो क्वालिटी का फूड दे दिया या फिर फूड देते ही नहीं है बिल्कुल, तो ऐसा नहीं करना है आपको। आप चाहे तो होममेड फूड में जैसे कि रोटी छाछ देते हो, अगर आपके डॉग ब्रीड की जो डाइट प्लान के हिसाब से उसकी एज हो गई तो आप डॉग फूड भी उसमें मिक्स करके दे सकते हो। काफ़ी बार डॉग ब्रीड को अलग अलग न्यूट्रिशंस विटामिन मिलते नहीं हैं, तो आपको जो है डॉग फूड में वो डॉग ब्रीड को मिलते हैं, उससे उनको बीमारी नहीं होती, स्किन एलर्जीज नहीं होती। इसलिए जो भी डॉग फूड सिलेक्ट करो वो प्रॉपर और अच्छा सिलेक्ट करो जिसमें उसको सारे न्यूट्रिशंस विटामिन मिले। पीछे कंटेंट लिखे होते हैं, वहाँ पे आप चेक कर सकते हो ये सब। काफ़ी बार कुछ गलतियों के कारण डॉग ब्रीड की जान भी जा सकती है, तो याद रखिए उनको as a family member, as a baby आप एडॉप्ट करते हो तो पूरी तरह से केयर करने की जिम्मेदारी आपकी होती है, तो सारे चीज़ें जो है आपको देख के ही करने हैं। आशा करता हूँ वीडियो में आपको कुछ जानने मिला होगा आपके पपी के बारे में, उसकी हेल्थ के बारे में। वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए।